Welcome to Marvel future fight Hindi India. तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये इस वीडियो जो ये जो वीडियो है ये वीडियो थोड़ा सा स्पेशल है, इन्फिनिटी वॉर से रिलेटेड है। इन्फिनिटी वॉर के मूवी के अंदर जो जो सीन दिखाए गए वहाँ वहाँ पे मुझे कुछ कुछ ऐसे क्वेश्चन लगे जिसका आंसर किसी के पास नहीं है। तो हो सकता है आपका भी यही क्वेश्चन हो और मेरा भी यही क्वेश्चन हो, हो सकता है कुछ डाउट हो, तो वो सब जो भी है वो इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। और आपको ये वीडियो कैसा लगता है, क्या आपके यही क्वेश्चन है, क्या आपको भी यही डाउट लगा मूवी देखने के बाद, ये मुझे बताना। और आने वाले एंडिंग में शायद हो सकता है ये डाउट क्लियर हो जाए या फिर जो क्वेश्चन का आंसर है वो हमें पता चल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं फटाफट। तो यहाँ पर जो फर्स्ट सीन है जिसके अंदर दिख रहा है थॉर यहाँ पर आ, किसी तरीके से थानोस के हाथ से बचने की निकालने की कोशिश कर रहा है, लेकिन वो कर नहीं पा रहा है और उसको थानोस ने जम के पीट के निकाला हुआ है थॉर को। तो यहाँ पर ये जो सीन है ये इन्फिनिटी वॉर के फर्स्ट जब मूवी स्टार्ट हुई है तब का ये सीन है। उसके बाद में मेरे एक क्वेश्चन है कि जब थानोस वहाँ पर आ, सबको पकड़ पकड़ के धो रहा था, वो सीन तो नहीं दिखाया मैं, फाइट वाली सीन नहीं दिखाया मूवी में, लेकिन एक चीज़ क्वेश्चन ये है कि जब इबोनी माउ ने स्पेस स्टोन थानोस को दिया तब थानोस ने अपना आर्मर निकाला, तो आर्मर उसका कहाँ गया जब उसने वो आर्मर पहन रखा था? ये वाला जो आर्मर के बारे में बात कर रहा हूँ, ये जो थानोस ने भी पहन रखा है, आप स्क्रीन पे देख सकते हो ये वाला, ये आर्मर कहाँ गया जब उसने उतारा? तो क्या शिप में ही डिस्ट्रॉय कर दिया या अपने साथ लेकर गया? ये थोड़ा एक क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन का आंसर अगर किसी के पास हो तो मुझे देना। उसके बाद में नेक्स्ट सीन में है हल्क के साथ थानोस फाइट कर रहा था। तो कुछ लोग का मानना ऐसा है और फैन थ्योरी भी चल रही है कि थानोस ने पावर स्टोन का इस्तेमाल करके हल्क को तीस सेकंड के अंदर सुला दिया। ठीक है, अब सुला तो दिया, ओके। नेक्स्ट सीन अभी यहाँ पर ये वाला सीन देखो जिसके अंदर हल्क जो है ब्रूस बैनर में हल्क धीरे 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 ट्रांसफॉर्म हो रहा था। तो ये जो सीन है ये हाइमडाल हल्क को अर्थ पे टेलीपोर्ट कर रहा था बायफॉस्ट के ज़रिए, यानी जो जिस तरीके से उसने टेलीपोर्ट किया उस तरीके से लग ही रहा था कि वो बायफॉस्ट खोल सर खोल कर उसको टेलीपोर्ट किया है। तो यहाँ पर एक सीन ये है, अगर हल्क यहाँ पर बेहोश था, ठीक है, थोड़ा बहुत ऐसा लग रहा है कि वो उसने देखा हुआ है, ठीक है, तो जागा हुआ है, होश था या नहीं इसको जब वो टेलीपोर्ट कर रहा था तब, तो हल्क तो वहाँ से टेलीपोर्ट हो चुका था। तो हल्क को कैसे पता कि थॉर वहाँ पे शिप में मरा है कि नहीं मरा है, उसको इन्फिनिटी स्टोन थानोस को मिला कि नहीं मिला, ये हल्क को कैसे पता? हल्क तो अर्थ पे था। और मेन चीज़ ये है, एक फ़ैन थ्योरी चल रही थी बीच में कुछ दिनों पहले, यहाँ पर एक फ़ैन थ्योरी ये है कि जो हल्क है, हल्क और ब्रूस बैनर में जब वो एक दूसरे के चेंज होते हैं, ट्रांसफॉर्म होते हैं, तब जो हल्क ने देखा वो ब्रूस बैनर को याद नहीं रहता और जो ब्रूस बैनर ने किया वो हल्क को याद नहीं रहता। तो फिर जब हल्क बना हुआ था तब वो थैनोस से फाइट किया, और थैनोस से फाइट करते समय ये कभी भी उस टाइम पे वहाँ नहीं था, तो इसको अर्थ पे जाने के बाद वो सब याद कैसे था जो कि हल्क के सामने कभी हुआ ही नहीं। जैसे कि इन्फिनिटी स्टोन के बारे में बात हो गई, उसके बाद में छः इन्फिनिटी स्टोन है, ये हल्क को कैसे पता चला? बहुत ही अजीब बात है। हाँ, हो सकता है कि हो सकता है कि थॉर ने बताया हो, थॉर रैग्नारोक में बातें करते समय या कोई सीन में बताया हो, लेकिन उसको ये कैसे पता चला, ये भी फैन थ्योरी चल रही है। तो हो सकता है कि ये थॉर नहीं, ये हल्क नहीं, ये लोकी हो, ये भी फैन थ्योरी एक चल रही है। तो जब ये बायफ्रॉस्ट खोला गया, यानी जब हल्क को टेलीपोर्ट कर रहे थे अर्थ पे, तो उस टाइम पे मेरे ख्याल से लोकी भी इसके साथ भी टेलीपोर्ट हो गया होगा शायद। अभी कुछ लोग बोल रहे हैं कि लोकी मर गया है, तो मेरे हिसाब से लोकी मरा नहीं होगा। ये थानोस ने सूट निकाल के नीचे उतार के फेंका था, और जब वो इन्फिनिटी स्टोन उसको दे रहा था इबोनी माउ, तब एग्जैक्टली सूट कहाँ गया उसका, थानोस का, यह भी देखने वाला बात है। मतलब गया तो गया कहाँ। उसके बाद में सबसे पहले थानोस ने पावर स्टोन ही क्यों लिया, स्पेस स्टोन पहले क्यों नहीं लिया, इसका क्वेश्चन अभी देखना पड़ेगा। देखो यहाँ पर एक मुझे लगता है ये मेरी वाली फैन थ्योरी है, पावर स्टोन इसलिए लिया होगा ताकि बाकी जो स्टोन्स की पावर जो है वो उसके ऊपर कहीं ना कहीं हावी ना हो, उसकी पावर को कंट्रोल और बढ़ाने के लिए पावर स्टोन सबसे पहले उसने हासिल किया होगा, ताकि वो इन्फिनिटी बाकी जो इन्फिनिटी स्टोन की जो पावर है वो उस पर कंट्रोल कर सके, इसलिए उसने पहले पावर स्टोन हासिल किया। और एक चीज़ आपने नोटिस की होगी, पावर स्टोन की कलर और थैनोस के बॉडी का कलर, स्किन का कलर काफ़ी हद तक मैच करता है, वायलेट कलर। तो कहीं ना कहीं उसकी पावर इन्फिनिटी स्टोन से जुड़ती है, पावर स्टोन से, ऐसा मेरा मानना है। दूसरा एक चीज़, ये सीन देखो, यहाँ पर जब थैनोस ने लोकी की गर्दन पकड़ी थी, यानी लोकी का जब गर्दन पकड़ी थी, तब यहाँ पर एक बंदा चल रहा है, ये कौन है? यहाँ पर देखो इस तरफ, अगर मैं आपको ड्रॉ करके दिखाऊँ तो आपको पता चलेगा। और ये रोटेट हो गया, रोटेट नहीं होना चाहिए था, चलो कोई ठीक है, कोई बात नहीं। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर ये यहाँ पर इसके थोड़ा आर पार देखो, ये ब्लर है, ये ब्लर में एक वहाँ पे मुझे हल्का सा मोमेंट होता हुआ दिखा, तो मुझे लग रहा है ये कहीं ना कहीं लोकी है, लोकी अपना क्लोन बना के वहाँ से निकल गया होगा, ऐसा मुझे लग रहा है, तो मेरा डाउट भी है। यहाँ पर देखो, अब कुछ लोग बोलेंगे कि ये सेंचुरी थी, सेंचुरी पे उसका कोई ना कोई थैनोस का आर्मी वाला वहाँ पर कोई ना कोई घूम रहा होगा सिक्योरिटी के लिए, या फिर उसका जो भी होगा वो काम, तो ये सेंचुरी के ऊपर होगा। मेरे को मुझे तो नहीं लगता ये लोकी होगा। अब और एक बात, जब यहाँ से हल्क जा चुका है उसके बाद में ये सीन था, तो हल्क को कैसे पता कि थॉर बचा कि नहीं बचा, इसे कैसे पता? ब्रूस बैनर को कैसे पता कि हल्क बचा कि नहीं बचा, क्योंकि वो तो हल्क में ट्रांसफॉर्म था। फिर ये भी फैन थ्योरी है, ये भी क्वेश्चन ही है एक, ये इसको कैसे पता कि थॉर बचा कि नहीं बचा, अजीब बात है।
उसके बाद में यहाँ पर एक ये वाला एक क्वेश्चन है, इसका मैंने स्क्रीनशॉट निकाल लिया। यहाँ पर देखो, जब इबोनी माउ और ब्लैक डॉर्फ, जिसे कोल ऑब्सिडियन भी बोल रहे हैं कुछ लोग, उसका नाम भी वैसे ही है। तो यहाँ पर एक चीज़ सोचने वाली बात यह है कि टोनी स्टार्क के पास इतना टाइम था सोचने के लिए, हल्क जो ब्रूस बैनर है वो हल्क में बदल नहीं रहा था, अपनी पावर को इंक्रीज नहीं कर पा रहा था। तब उस टाइम पे टोनी स्टार्क चाहता तो मार्क हल्क बस्टर, जो मार्क ऑफ फोर्टी फोर बोलते हैं, वो बुला सकता था, पेरेंटो को बुला सकता था हर ब्रूस बैनर के लिए, ताकि वो पहन के उसकी मदद कर सके। इतना टाइम तो इन लोगों के पास था, फिर हुआ क्यों नहीं? सोचने वाली बात है। इतने टाइम पे तो स्पाइडरमैन का सूट आ गया था जब वो स्पेस में लटका हुआ था, तो उतनी ही अगर चाहता टोनी स्टार्क चाहता तो हल्क के लिए सूट मंगा सकता था, लेकिन वो उसने नहीं किया और फाइट की तरफ बढ़ना पड़ा। तो कहीं ना कहीं एक क्वेश्चन ये भी लग रहा है कि यहाँ पे कोई ना कोई मिस्टेक ज़रूर हुई है। सारे के सारे स्क्रीनशॉट देख लो, आपको सब समझ में आ जाएगा कि वहाँ पर कितना समय था टोनी स्टार्क के पास पेरोनिका को बुलाने के लिए, यानी हल्क बस्टर जो सूट है उसको बुलाने के लिए उसके पास काफ़ी समय था, और वो पहन लेता हल्क बस्टर तो ब्लैक डॉर्फ की वही छुट्टी हो गई थी। भले ही हल्क फाइट के लिए रेडी नहीं था ब्रूस बैनर, लेकिन फिर भी वो कुछ ना कुछ करके तो कर ही लेता। वैसे टोनी स्टार्क के पास मार्क एटी था नैनो टेक सूट, तो मुझे नहीं लगता कि उसको हल्क बस्टर सूट की ज़रूरत थी, लेकिन वो ब्रूस बैनर के लिए मंगा सकता था। चलो आगे बढ़ते। यहाँ पर एक गलती की थी डॉक्टर स्ट्रेंज ने। डॉक्टर स्ट्रेंज ने इबोनी माउ को अपने जो मैजिकल से अपने फिजिकली अपने बॉडी के आसपास मंगा लिया था, यानी करीब बुला लिया था अपने बॉडी के पास। यानी डॉक्टर स्ट्रेंज और इबोनी माउ काफ़ी करीब आ गए थे। करीब आने की वजह से इबोनी माउ ने इबोनी माउ ने डॉक्टर स्ट्रेंज पे भारी पड़ गया। आप लोग देख सकते हो फाइट मूवी अगर देखी होगी तो समझ में आ जाएगा कि किस तरीके से इबोनी माउ डॉक्टर स्ट्रेंज पे भारी पड़ा। और अगर डॉक्टर स्ट्रेंज उसको अपने पास में खींचने की गलती ना करता तो शायद इबोनी माउ को सही समय पर डॉक्टर स्ट्रेंज हरा सकते थे, पर वहाँ पे थोड़ी एक मिस्टेक हुई। उसके बाद में यहाँ पर एक सीन था जिसके बारे में अभी मैंने थोड़ी देर पहले बोला कि जिस तरीके से स्पाइडरमैन का जो ये इन्फिनिटी वॉर वाला सूट है, आ, इसका सूट का नाम क्या है, आयरन स्पाइडर सूट, जिस तरीके से वो स्पीडली स्पाइडरमैन के तक पहुँचा, ठीक उसी तरीके से अगर आयरन मैन यानी टोनी स्टार्क ब्रूस बैनर के लिए हल्क बस्टर सूट मंगाता तो शायद हो सकता था, बात बन गई होती, लेकिन पता नहीं क्या रीज़न था वो तो मुझे नहीं पता। यहाँ पर देखो एक और चीज़ है, एक और क्वेश्चन है, थॉर वहाँ पे स्पेस में ज़िंदा कैसे था ब्लास्ट होने के बाद? यहाँ पर थॉर का सीन है, ये रहा थॉर। तो यहाँ पर समझ में नहीं आ रहा कि वहाँ पर काफ़ी देर तक वहाँ पे ज़िंदा कैसे था।
रॉकेट जो स्टार लॉर्ड की जो टीम है गार्डियंस ऑफ the Galaxy, ये टीम वहाँ तक पहुँचते तक काफ़ी देर हो चुका था और उतने देर में वहाँ पर सॉस सॉरी सांस ऑक्सीजन लेने के लिए काफ़ी नहीं था। तो वहाँ पे थॉर जिंदा कैसे था? क्या उसकी कोई एनर्जी लेवल थी या कोई किसी तरह का वो बच गया? क्या था रीज़न बताना ज़रूर नीचे कमेंट्स में, मुझे नहीं पता उसका रीज़न, तो किसी को पता होगा तो मुझे बताना। उसके बाद में नेक्स्ट यहाँ पर वही सीन है, ये कौन सा सीन है, एक मिनट मुझे दिख नहीं रहा है। हम्म समझ में आ गया। हाँ, तो यहाँ पर ये सीन है, इस सीन में देखो यहाँ पर स्कारलेट विच और विजन थे, दोनों आपस में बात कर रहे थे, वो न्यूज़ को देखने वाला ये सीन है। उस सीन का मैंने स्क्रीनशॉट निकाला हुआ है। तो इस सीन में देखो कॉर्वस ग्लाइव ने पीछे से आके उसका जो वेपन है वो वाइब्रेनियम के बॉडी से आर पार चीर कर दिया। ये आपको यहाँ पे इस सीन में दिख रहा होगा। यहाँ मैं दिन में बैठा हूँ तो ब्राइटनेस बहुत ज़्यादा है तो मुझे कुछ ठीक से क्लियर दिखाई नहीं दे रहा, लेकिन मैं वही लगभग वही ये सीन है। एक मिनट, हाँ ये वही सीन है कंफर्म। तो यहाँ पर इस सीन में देखो, क्या स्कारलेट विच को दिखा नहीं ब्लैक जो कॉर्वस ग्लाइव वो पीछे से आकर विजन पे हमला करा, क्या उसे दिखा नहीं, क्या उसे पता नहीं चला या महसूस नहीं हुआ कि विजन के पीछे वो से वो उसको अटैक करने वाला है। और उसके बाद में नेक्स्ट सीन में जो है यहाँ पर भी देखो स्कारलेट विच को उस, उस तरफ धकल दिया और विजन के सर से माइंड स्टोन निकाला जा रहा है, ये भी कोशिश वहाँ चल रही थी। तो उसके बाद में नेक्स्ट सीन देखो, अभी यहाँ पर स्कारलेट विच देखो यहाँ पर कहाँ गई, हाँ ये रही स्कारलेट विच, यहाँ खड़ी थी विजन को बचाने के लिए और रेडी कर रही थी खुद को। उसके पीछे से ट्रेन जा रही थी, ट्रेन के पीछे था कैप्टन अमेरिका। और ये सब इसको कैसे पता, वहाँ पे तो भारी ट्रेन का आवाज़ भी चल रही थी, ट्रेन जा भी रही थी, तो ट्रेन के आर पार उसको कैप्टन अमेरिका कैसे पता चला इतने शोर शराबे में, ये भी एक क्वेश्चन है। प्रॉक्सिमा मिडनाइट को वहाँ पे ट्रेन के पीछे में कौन खड़ा है और कोई खड़ा है ये कैसे पता चला, ये भी एक क्वेश्चन है, how possible. और एक और चीज़, यहाँ पर प्रॉक्सिमा मिडनाइट और कॉर्वस ग्लाइव को कैसे पता कि माइंड स्टोन कहाँ है, क्या वो लोकेशन ट्रैक कर रहे थे या फिर इन्फिनिटी स्टोन से ये कनेक्टेड है कहीं ना कहीं, या किसी तरह की पावर है इन दोनों के पास, माइंड स्टोन या किसी स्टोन को इन दोनों को भी पावर मिली है, इस वजह से ये दोनों बाकी जो स्टोन है उनको भी ये ढूंढने की ताकत रखते हैं, एबिलिटी रखते हैं, कुछ ना कुछ तो यहाँ पर इन दोनों के पीछे भी बैक स्टोरी ज़रूर होगी, ऐसा मुझे लग रहा है, क्योंकि तभी तो ये टाइम टू टाइम बराबर इन्फिनिटी स्टोन को ट्रैक कर रहे थे। इसके पहले भी इन लोगों ने हमला किया, उसके बाद वकांडा में भी हमला किया, इनको कैसे पता कि इन्फिनिटी स्टोन कहाँ जा रहा है? इसका मतलब इन लोगों के पास कोई ना कोई सिस्टम या कोई ना कोई ऐसी टेक्नोलॉजी थी जिस वजह से ये इन्फिनिटी स्टोन को ट्रैक कर रहे थे।
खुद ही देख लो, ट्रेन के पीछे में कैप्टन अमेरिका था और प्रॉक्सिमा मिडनाइट को ये दिख गया ट्रेन चलती समय। How possible. ये देखो यहाँ पर कैप्टन अमेरिका यहाँ पर खड़ा है। बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज़्यादा दिमाग लगाया है इन लोगों ने। पता नहीं एलियन है इस वजह से ये पता लगा पाए कि इनका इनका सेंस ऑफ ह्यूमन कुछ ज़्यादा ही तेज़ है, पता नहीं, देखना पड़ेगा। किसी के पास कोई आंसर आंसर होगा तो मुझे बताना। उसके बाद में नेक्स्ट सीन क्या था, हम्म यहाँ पर देखो, यहाँ पर इस सीन में जहाँ पे मेंदूवड़ा में टोनी स्टार्क, स्पाइडरमैन और डॉक्टर स्ट्रेंज, यहाँ पर ये तीनों फंस गए थे मेंदूवड़े में इबोनी माउ को हराने के बाद। वहाँ पर एक चीज़ समझ एक चीज़ हो सकती थी, थोड़ा सा मेरे समझ में नहीं आया। यहाँ पर चाहते तो ये लोग वापस अर्थ पे आ सकते थे, लेकिन टोनी स्टार्क के पास कोई भी बैकअप प्लान नहीं था। उसने खुद कहा था ये, उन्होंने खुद कहा था ये मूवी में कि मेरे पास बिना बैकअप प्लान के हम लोग स्पेस में आके फंस गए हैं, तो यहाँ से हम लोग तो वापस भी नहीं जा सकते, ऐसा कुछ कहा था। मैंने ठीक से सुना नहीं होगा शायद, सॉरी। उसके बाद में और क्या सीन था, और उन्होंने एक चीज़ बोली थी, मेरे पास कोई प्लान नहीं है, थानोस को हमारे घर पे लड़ना चाहिए या फिर उसके घर पे, यही चीज़ उन्होंने कही थी। और उसके ठीक एक सेकंड बाद या थोड़ी देर बाद उन्होंने फिर से एक बात बोली कि हमें थानोस के घर पे लड़ना चाहिए, उसे इस बात की कोई उम्मीद नहीं होगी। तो ये चीज़ वहाँ पे एक चीज़ उन्होंने गलती कर दी। अगर ये गलती ना की होती तो शायद एवेंजर्स पहले ही जीत गए होते, लेकिन मूवी को आगे जो बढ़ाना था, कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा, ये सीन तो चलना ही था ना। तो एवेंजर्स इन्फिनिटी वॉर में यही सीन चल गया। अब देखते हैं एंड गेम में क्या होता है। दोनों आर्ग्यूमेंट कर रहे हैं काफ़ी, चलो आगे बढ़ते हैं। और ये सीन हमारा काम का नहीं है। हाँ, यहाँ पर देखो वकांडा की ये एक सीन है। यहाँ पर मुझे एक क्वेश्चन ये लगा, मैंने कॉमिक में देखा, एनिमेटेड सीरीज़ में भी देखा कि वकांडा में अगर किसी को भी घुसना हो तो काफ़ी ज़्यादा ऐसे वकांडा में ऑटोमेटिक अटैक वाले सिस्टम और मशीन्स लगे हुए हैं जो किसी भी आर्मी को ढेर कर सकते थे। मैंने कॉमिक के कई सारे इमेजेस में मैंने देखा, उसके बाद एनिमेटेड सीरीज़ में भी मैंने देखा कि कई सारे ऑटोमेटिकली ऐसे जो ग्राउंड होता है, या फिर कह सकते हो कि वकांडा का जो सरहद है जहाँ पर बॉर्डर है, वहाँ पे बॉर्डर पे इतने सारे उन लोगों ने मशीन लगा रखी है ऑटोमेटिक कि कोई भी अगर सरहद में बिना उनके परमिशन के घुसता है कोई भी बाहर का, तो उस पर वो हमला करता है। तो ऐसी मशीन वहाँ पर इन्फिनिटी वॉर के सीन में वकांडा में नहीं थी, ये थोड़ा डिसअपॉइंटमेंट था। और जितने भी वहाँ पे फाइट हुई वकांडा में, कैप्टन अमेरिका हो या बाकी के जितने भी वहाँ के लोग हो, वकांडा की आर्मी हो, पूरे के पूरे पर्सन ऑफ पर्सन लड़ रहे थे। इन लोगों ने जो इनका जो अटैक सिस्टम था, जिस तरीके से ये भाले लेके ऐसे एक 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 एरो शूट करते, अगर ये एरो शूट करने की स्पीड बढ़ा देते तो और भी ज़्यादा बड़ा मज़ा आ सकता था। जो आर्मी थी, जो कॉर्वस ग्लाइव की जो आर्मी थी जिसके चार हाथ थे एलियन, वो एलियन को जल्दी से जल्दी हरा सकते थे। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं इन पे वो जो आर्मी है, जो क्रीचर्स है, वो इन पे भारी पड़ रही थी। देखो यहाँ पर आपको इस सीन में सब कुछ दिखेगा, यहाँ पर कितनी सारी आर्मी है और लड़ने वाले कितने और घायल करने वाले कितने। और हाँ, एक और चीज़ एक चीज़ की मैं तारीफ़ करना चाहूँगा, वॉर मशीन जितना अटैक या डैमेज अगर कोई कर सकता था तो वो वॉर मशीन हल्क बस्टर था, लेकिन वो हल्क बस्टर नहीं कर पाया। वॉर मशीन ने काफ़ी हद तक बहुत डैमेज किया, बहुत बहुत बहुत। आपको सीन दिखाता हुआ देखो यहाँ पर उनने मिसाइल छोड़ी थी वॉर मशीन ने एक एक करके पीछे में, और सामने इस तरीके का डैमेज किया था। आधे से ज़्यादा तो कई सारा डैमेज किया वॉर मशीन ने। उसके बाद में person to person Black Panther and Captain America उन क्रीचर से लड़ रहे थे बैक टू बैक। वहाँ पे दोनों को कहीं ना कहीं लड़ने में दिक्कत हो रही थी, क्योंकि इनका जो अटैक स्पीड था एलियन का वो काफ़ी ज़्यादा था, काफ़ी काफ़ी ज़्यादा था, और इन लोगों का थोड़ा बहुत कम था उनसे। और कैप्टन के पास जो नई शील्ड थी उसका भी उसे ठीक तरीके से वो अटैक नहीं कर पा रहा था, कहीं ना कहीं जाके एलियन के बॉडी में फंस रही थी, वो निकालने में दिक्कत हो रही थी। वहाँ मैंने ये नोटिस किया, आप लोगों ने नोटिस किया कि नहीं किया किया पता नहीं। यहाँ पर वॉर मशीन ने काफ़ी अच्छा डैमेज किया, लेकिन ब्लैक जो डॉर्फ है उसने एक मार के वॉर मशीन को नीचे गिरा दिया था। उसके बाद का ये सीन है जहाँ थॉर टेलीपोर्ट होता है। इसके बाद में थॉर का जो ये जो अटैक है, जहाँ हैमर अलग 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 पोजीशन पे, जहाँ पे हल्क बस्टर था, जहाँ पे कैप्टन था, जहाँ पे बकी था, वहाँ पर थॉर ने अपना हथौड़ा फेंक के उन सभी जो क्रीचर्स थे, जो कॉर्वस ग्लाइव की आर्मी थी, उसको हटाया था। तो उस तरीके का शॉट अगर गेम में होता तो मज़ा ही होता। उसके बाद में एक सीन देखा आपने मूवी में, जब स्कारलेट विच वहाँ पे ग्राउंड पे, जब जहाँ पे ये लोग फाइट कर रहे थे वकांडा में, वहाँ पे जब ये बाहर आती है तो प्रॉक्सिमा बोलती है स्कारलेट विच आ गई है बाहर, तुम जाके वहाँ शुरू करो। तो कॉर्वस ग्लाइव सीधा वहाँ पे टेलीपोर्ट हो गया। इसका मतलब कॉर्वस ग्लाइव के पास टेलीपोर्ट होने की पावर थी, इसलिए वो डायरेक्ट विजन, जहाँ विजन था, विजन का ऑपरेशन चल रहा था, जहाँ पे माइंड स्टोन को रिमूव करने की कोई तरीका कर रहे थे, प्रोसेस कर रहे थे, वहाँ पर सीधा ये टेलीपोर्ट हो गया, सीधा वहीं पे। तो इस तरीके का वहाँ पर डायरेक्ट टेलीपोर्ट हो गया बिना किसी को नजर आए। यहाँ पे देख सकते हो आप लोग शूरी के पीछे में कॉर्वस ग्लाइव वकांडा के कुछ सैनिक जो है लेडीज़ आर्मी उससे लड़ रही थी। उसके बाद में यहाँ पर एक चीज़ देखो, आयरन मैन के पास यहाँ पर एक शील्ड है, ये देख सकते हो क्लियर, इस इमेज में क्लियर देख सकते हो आप लोग, शील्ड है। और थानोस एनर्जी अटैक कर रहा है पावर स्टोन से, तो पावर स्टोन को ब्लॉक करने के लिए इसने एक शील्ड निकाली, एक क्रिएटिव शील्ड निकाली। और सेम ब्लैक डॉर्फ की जब लड़ रहा था स्टार्टिंग में, जब ब्लैक डॉर्फ आया था इबोनी मॉ के साथ, तो वहाँ पे भी जो आयरन मैन ने अपनी एक शील्ड निकाली खुद को प्रोटेक्ट करने के लिए। तो ये जो शील्ड है ये अगर गेम में आयरन मैन के सूट में आ जाए मार्क एटी फाइव में तो, तो कमाल हो जाएगा सीरियसली। मतलब शेरन जितना अगर डैमेज और डिफेंस अगर आयरन मैन को मिल जाए तो सबसे तगड़ा आयरन मैन बन सकता है। टाइमलाइन मेटल में ए बी एक्स के लिए सबसे बेस्ट कैरेक्टर हो जाएगा अगर आ गई तो, डिफेंस और अटैक सिस्टम और ज़्यादा इंप्रूव हो गए तो।
ये देखो इसने अपनी शील्ड रिमूव किया था, उसके बाद में एनर्जी जो अटैक था उससे बचते हुए थानोस के मुंह पे किक मार दी और थानोस के मुंह से एक बूंद खून निकाला था, ये वो सीन था। उसके बाद में यहाँ पर ये सीन देख के ना बहुत रोना आता है यार, बहुत इमोशनल। थानोस ने सीधा आयरन मैन के पेट में ही घुसड़ दिया था वो वेपन, ये ब्लेड है, तो ये काफ़ी बुरा लगा मुझे। अब यहाँ पर और एक सीन देखो, यहाँ पर ये सीन देखो जहाँ पे स्कारलेट विच विजन का एक तरफ एक हाथ से माइंड स्टोन तबाह करने की कोशिश कर रही है, तो दूसरे सीन में थैनोस को रोक रही है दूसरे हाथ से। तो सोचो अगर स्कारलेट विच को टीयर थ्री मिल गया गेम में तो थैनोस की क्या हाल होगा। और जो कैप्टन मार्वल है जिसका काफ़ी लोग बड़ा चढ़ा के तारीफ कर रहे हैं कि कैप्टन मार्वल ऐसा, कैप्टन मार्वल ऐसा, तो कैप्टन मार्वल की भी बैंड बज जाएगी अगर स्कारलेट विच के पास टीयर थ्री आ गया तो, लिख के देता हूँ। तो आज का वीडियो बस इतना ही, इतनी ही बातें थी मेरे, जो भी मेरे पास क्वेश्चन थे, जो भी मेरे दिमाग में थॉट्स थे, सारा का सारा मैंने यहाँ पर रख दिया आपके सामने। और मेरे भी जितने भी क्वेश्चन यहाँ पे थे उसके अगर आपके पास में आंसर हो गया तो मुझे वीडियो के कमेंट्स में नीचे देना, ताकि मुझे पता चल जाए कि इसका रीज़न ये था, इसका कारण ये था, इसका आंसर ये था। तो please like and share subscribe and thank you.